Rajasthan के सियासी संकट पर इस वक्त सभी की नजरें टिकी हुई हैं। हर कोई यही जानना चाहता है कि आलाकमान sonia gandhi, अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi, महासचिव priyanka gandhi वाड्रा आखिरकार सीएम पद की दावेदारी के लिए अपने खेमे से किसे आगे करेंगे, मौजूदा मुख्यमंत्री ashok gehlot या फिर पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot. इस पर सस्पेंस अभी बरकरार है। साल के अंत में राजस्थान में विधानसभा चुनाव होंगे। देखना होगा कि आखिरकार मुख्यमंत्री पद के लिए किसे आगे किया जाएगा। लेकिन इसी बीच यहां पर तमाम जानकारियां भी सामने आ रही हैं। इस खास रिपोर्ट के जरिए आज हम बात करने जा रहे हैं sachin pilot की पत्नी sara pilot के बारे में। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं next nine news. जानकारी दे दें कि सोशल मीडिया पर एक पोस्ट तेजी से वायरल हो रहा है। इस पोस्ट पर अगर रुख किया जाए तो एक वीडियो को साझा किया गया है। sachin pilot यहां पर आ, आ, रैलियों में जिस तरीके से यहां पर आ, अपने वर्चस्व को बनाए रखे हैं, यहाँ पर देखा जाए कई आयोजनों का वह हिस्सा बन रहे हैं, भीड़ में नजर आ रहे हैं sachin pilot और उनके समर्थक यहाँ पर उनके आसपास दिखाई दे रहे हैं। एक वीडियो को साझा किया गया है और ये अकाउंट यहाँ पर sara pilot का बताया जा देखा जाए तो sara pilot का ये अकाउंट है। हालांकि इस पर कोई भी आ, ऐसा कोई भी स्पष्टता नहीं है कि ये अकाउंट वाकई में sara pilot का है, लेकिन यहाँ पर लिखा गया है साफ तौर पर कि sachin pilot की जैसा एक मुख्यमंत्री होना चाहिए। कैप्शन में यहाँ पर लिखा गया है, राजस्थान का युवा चाहता है कि सबसे लोकप्रिय युवा नेता sachin pilot जी मुख्यमंत्री बने। जी हाँ, यहाँ पर हाथ जोड़ते हुए इमोटिक भी शेयर कर दिया है और उन्होंने यहाँ पर साफ तौर पर कह दिया है कि sachin pilot जैसा ही नेता, एक युवा नेता मुख्यमंत्री होना चाहिए। यानी कि sara pilot भी चाहती हैं कि उनके पति मुख्यमंत्री बने। इससे पहले भी हमने तमाम पोस्ट और तमाम इंटरव्यूज के बारे में जानकारी दी थी, लेकिन sara pilot का ये ऑफिशियल अकाउंट है या नहीं, next nine news इसकी पुष्टि नहीं करता। लेकिन फिलहाल देखा जाए तो यहाँ पर तमाम बयान सामने आ रहे हैं। मालूम हो कि वरिष्ठ नेता फारूक अब्दुल्ला की बेटी हैं sara pilot और फारूक अब्दुल्ला का भी एक अलग ही वर्चस्व है जम्मू कश्मीर की सियासत में। देखना यहाँ पर यही दिलचस्प होगा क्या वाकई में यहाँ पर sachin pilot को सीएम बनाया जाएगा। फिलहाल तो sachin pilot यहाँ पर तीन मंत्रियों पर जो अनुशासनहीनता के मामले में कार्रवाई होनी है उसको लेकर मांग उठाते हुए नजर आ रहे हैं, महेश जोशी, धर्मेंद्र राठौड़ और शांति धारीवाल। देखना दिलचस्प होगा कि आलाकमान sonia gandhi क्या कुछ फैसला सुनाएंगे, क्योंकि दावे यही किए गए कि केसी वेणुगोपाल से sachin pilot ने मुलाकात की। वहीं दूसरी ही तरफ वह इंतजार कर रहे हैं कि आलाकमान का फैसला बिल्कुल सही साबित होगा, जो फैसला उनके हक में सुनाया जाएगा उस फैसले को वह स्वीकार करेंगे, चाहे प्रदेश अध्यक्ष, चाहे राष्ट्रीय महासचिव, चाहे मुख्यमंत्री का पद। और उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि मुख्यमंत्री बनने का उनका कोई सपना नहीं है, जनता का विकास करना है। लेकिन आप यहां पर sachin pilot और sara pilot की बातों से कितना सहमत हैं ये आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.